नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India, मैं हूं आपके साथ भारती सिंह।
और मैं हूं आपके साथ काविंद्र चौहान। स्टील इंडस्ट्री में जिस तरह से प्राइसेस लगातार हाइक हो रहे हैं, जिस तरह से बीते छः महीनों में 45 परसेंट टू 55 परसेंट का प्राइस हाइक देखा गया है, इससे जो बाकी इंडस्ट्रीज़ हैं, जो लो लेवल की इंडस्ट्रीज़ हैं या कि जो छोटे और मझौले जो इंडस्ट्रीज़ हैं, वो उन पर काफ़ी इफेक्ट पड़ रहा है, उन पर काफ़ी दबाव बढ़ रहा है, जिससे इस इंडस्ट्रीज़ में जितने भी लोग काम कर रहे हैं, जिनका रोजगार है, उन पर भी इसका सीधा प्रभाव देखने को मिल रहा है। भारती, मैं ये जानना चाहूँगा, ये जो वजह है, जिन किन कारणों से ये इंडस्ट्री में इस तरीके का जो क्रिएट हो रहा है, जिस तरीके से मोनोपोली भी देखी जाती है इनमें, तो ये क्या वजह है, इनके मुख्य क्या कारण रहते हैं?
देखिए, साफ तौर पर ये कहा गया है, अभी अगर विशेषज्ञों की अगर हम बात करें तो उनका साफ तौर पर ये कहना है कि कुछ स्पेसिफिक ऐसी बड़ी कंपनियां हैं जो कि मिलके, यानी कि उनकी एक अपनी मोनोपोली बन रही है, उसके बाद वो उन प्राइजेस को बढ़ा रही हैं, जिसके चलते जो छोटे उद्योगपति हैं, जो छोटे लोग हैं, उनके ऊपर इस बात का बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है। तो ऐसे में बहुत अहम ये हो जाता है कि आप कुछ स्पेसिफिक बड़ी कंपनियां मिलकर अगर किसी भी चीज़ के प्राइस बढ़ा रहे हैं, चाहे वो स्टील है, अगर हम किसी और चीज़ की भी बात करें तो अगर किसी और चीज़ की भी अगर प्राइस हाइक होती है तो ऐसे में जो छोटी उद्योगपति हैं उनके ऊपर भारी असर पड़ता है। बेशक सरकार की तरफ से तमाम चीज़ें दी गई हों, सरकार की तरफ से तमाम योजनाएं चली जा चलाई जाती हों, बैंक्स की तरफ से तमाम योजनाएं चलाई जाती हों, लेकिन उनका क्या फ़ायदा जब तक आप निचले स्तर तक जो उद्योगपति हैं उनको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। और उनको अगर बेनिफिट मिलता है तो डायरेक्ट बेनिफिट जो है वो लेबर को मिलता है, जैसा आपने बोला, तो वो लेबर को बेनिफिट मिलना बहुत ज़रूरी है। हम देख रहे हैं आज के वक्त में जिस तरीके से किसान भी जो है वो जिस तरीके से सड़कों पर हैं, तो किसान और लेबर जो लोग हैं उन सभी को बेनिफिट्स मिलने चाहिए, इसी को लेकर वो भी संघर्ष कर रहे हैं। और एक वक्त हो सकता है ऐसा भी आए कि वो लेबर जो लोग हैं वो भी संघर्ष करते हुए नजर आए।
बिल्कुल, आपने एक शब्द का इस्तेमाल किया मोनोपोली, तो अपने दर्शकों के लिए थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ।
जी।
यहाँ पर जो भारती ने चार कंपनियों का जिक्र किया उनका नाम है जीएसपीएल, टाटा स्टील, जेएसडब्ल्यू और जेएसपीएल। ये चार कंपनीज हैं जो पूरा यहाँ पर स्टील का जो व्यापार है उसको देखती हैं, उसको संभालती हैं। इन चार कंपनीज ने एक तरीके से साठगांठ कर ली गई है, जिसकी वजह से स्टील में जो जिस तरीके से प्राइजेस जो तय होते हैं, प्राइजेस के जो मानक तय होते हैं, ये चार कंपनीज ही जो इसको तय करती हैं। लेकिन इन कंपनीज के मानक तय करने की वजह से जो छोटे व्यापारी हैं, जो छोटे उद्योगपति हैं, उन पर भारी संकट आ गया है। उन लोगों ने एक संगठन भी बना लिया है और वो लोग जल्दी इसके खिलाफ आंदोलन करने की भी बात कर रहे हैं। जिस तरह से किसान आंदोलित हैं, उस तरह से ये जो छोटे व्यापारी हैं और मझोले जो व्यापारी हैं, ये भी आंदोलन की बात कह रहे हैं।
बिल्कुल।
लेकिन सबसे जो ज़रूरी बात इसमें निकलकर सामने ये आती है कि अभी तक सरकार का इसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं देखा गया है। सरकार जहां गरीबों की बात करती है, जहां पर किसानों की बात करती है, लेकिन ये जो उद्योग है इस पर किसी की ना नज़र है, ना इस पर कोई बात करता है, ना इसकी अभी तक किसी पर निगाह गई है। जैसे छोटे आप तौर पर बताता हूँ, सिलिकॉन के जो प्राइसेस हैं वो 76 से लेकर 110 पर केजी बढ़ चुके हैं।
जी।
वहीं आपको मैग्नीशियम की बात करूँ तो 100 से 130 पर केजी बढ़ गए हैं। स्टील के भी प्राइसेस में 45 टू परसेंट फिफ्टी परसेंट का इजाफा हुआ है।
जी।
लेकिन ना कोई बात कर रहा है, ना उनकी कोई सुन रहा है। और वहाँ वहीं पर जो उन कंपनीज में जो मजदूर काम कर रहे हैं उनके ऊपर भी, उनके घर पर भी भारी संकट देखने को मिल रहा है। लेकिन इसको सरकार तक अगर हम पहुंचाने की बात करें कि सरकार इस पर ध्यान दे, तो ऐसा क्यों होता है कि ये जो है उनकी निगाह से विरह रहते हैं हमेशा?
देखिए, हर बार ये चीज़ देखी गई है कि जब तक कुछ होता नहीं है तब तक सरकार नहीं जागती, प्रशासन नहीं जागता है। तो साफ तौर पर कह सकते हैं कि जब तक ये लोग सड़कों पर नहीं आएंगे, जब तक वो लेबर क्लास लोग जो हैं, जो अपने अपने रोजगार के लिए जब तक वो बिल्कुल परेशान होकर सड़क पर ना आ जाएं, तब तक सरकार अपने संज्ञान में ये चीज़ लेगी नहीं। लेकिन बहुत अहम हो जाता है कि इन सभी चीज़ों को, यानी कि पूरी स्टील इंडस्ट्री जो कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट और तमाम तरीके की चीज़ों पर चलती है, इंपोर्ट होता है, एक्सपोर्ट होता है, और साफ तौर पर एक बहुत अहम बात यह भी है कि इंडिया को थर्ड लार्जेस्ट स्टील प्रोडक्शन की के लिए माना जाता है और ये भी कहा जाता है कि 2030 तक वो सेकंड नंबर पे आने वाली है, यानी कि जापान, क्योंकि चाइना सबसे पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर जापान है और तीसरे नंबर पर हिंदुस्तान है, इंडिया है। तो इंडिया चाहती है कि 2030 तक वो जापान को पीछे करके सेकंड नंबर पर आ जाए, लेकिन कैसे? अगर इस तरीके का, जिस तरीके से ये पहली बार ऐसा हुआ है कि 50% तक जो है वो दाम बढ़ गए हैं, तो ऐसे में अगर हम एक टारगेट सेट करके चल रहे हैं कि 2030 तक हमें सेकंड नंबर पर आना है, तो ये तो बहुत आ, मतलब ये हो ही नहीं सकता।
एग्जैक्टली, मंसूबे बड़े बड़े हैं लेकिन ज़मीनी हकीकत कुछ और ही है। आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा समझाने के लिए अपने दर्शकों को कि ऑर्डर्स जो हैं वो पहले से प्री बुक कर दिए गए हैं। जितने भी बड़े उद्योगपति हैं, छोटे उद्योगपति हैं, उनके ऑर्डर्स पहले प्लेस किए जा सकते हैं।
जी।
भारती, छः महीने पहले, आठ महीने पहले अगर आप कोई ऑर्डर करती हैं और उसके बाद अचानक से सात महीने बाद या आठ महीने बाद उन्हीं ऑर्डर्स पर प्राइस बढ़ जाता है। इसको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूँ। अमेजॉन पर अगर कोई शर्ट बुक करते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ की, लेकिन आठ महीने बाद आपको पता लगता है कि जब वो आपका ऑर्डर आने वाला है, घर पर आने वाला था, तो उसका प्राइस अचानक से बढ़ाकर नाइन हंड्रेड रुपीज़ कर दिया गया है।
जी।
तो व्यापारी और उद्योगपति ये बात कह रहे हैं, उद्योगपतियों का सीधा कहना है कि ये जो प्राइस हाइक हुआ है इसमें आखिर उनकी क्या गलती है, वो इसको कैसे लें और इसको किस तरह से देखें।
हम्म।
इस पर भी सरकार को सीधी बात करनी चाहिए और ध्यान देना चाहिए।
बिल्कुल।
एक और बात समझने वाली और है कि स्टील के प्राइसेस बढ़ने से केवल स्टील के प्राइसेस ही नहीं बढ़ते हैं, वहां पर जो संकट है वो बहुत लंबा है। इसको अगर ब्रॉड एंगल से देखते हैं, पूरी हायरार्की फॉलो होती है।
जी।
स्टील जो है वो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में भी आता है, मशीनरीज में भी यूज़ होता है और होम अप्लायंसेज जो है उनमें भी स्टील का यूज़ होता है।
बिल्कुल। जी।
इसकी वजह से क्या हो रहा है कि मोटरसाइकिल्स के दाम बढ़ रहे हैं, कार्स के दाम बढ़ रहे हैं, ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात होगी और हाँ मशीनरी की बात करते हैं, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज में जो मशीन्स लगती हैं उनके भी दाम बढ़ते हैं।
जी।
होम अप्लायंसेज, आपके यहाँ टीवी लगता है, फ्रिज लगता है, कूलर लगता है, उनके भी दाम बढ़ जाते हैं। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ब्रॉड चीज़ है, ये एक आम आदमी को डायरेक्ट इफेक्ट करती है। इसमें केवल और केवल उद्योगपति की बात नहीं की जाएगी कि उद्योगपति परेशान है। इसमें अगर हम बात करें तो हर एक आम आदमी जिसके घर तक स्टील पहुंचता है वो इनडायरेक्ट वे से भी हो सकता है। जरूरी नहीं कि वो डायरेक्ट स्टील ही खरीदे, स्टील का ही वो आयात करे, निर्यात करे, जो भी है। लेकिन हाँ, अगर आपके घर में अगर आप एक टीवी भी ले रहे हैं और स्टील के प्राइसेस हाइक हो रहे हैं, लगातार दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इसका इफेक्ट आपको भी देखने को मिलेगा।
बिल्कुल, और ऐसा भी कहा जाता है काविन जी कि ये जो हमारे देश में इंडस्ट्री है, स्टील इंडस्ट्री, वो इतनी क्षमता रखती है कि वो चाहे तो वो नंबर वन हो सकती है। तो बहुत अहम हो जाता है कि हम इतनी क्षमता रखने के बावजूद ऐसी परेशानियों से जूझ रहे हैं जो कि न सिर्फ बड़े उद्योगपति, सिर्फ बड़े उद्योगपतियों को फायदा दे रही है, लेकिन जो छोटे उद्योगपति हैं और जो लेबर क्लास है उन सभी को इस परेशानी के साथ जो है वो तमाम परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं।
बिल्कुल। हाँ जी भारती, देखिए इसमें नज़र का बहुत बड़ा खेल होता है। अगर सरकारें चाहें, अगर सरकार अपनी पे आ जाए तो पत्ता भी नहीं हिल सकता है। और इस पर सरकार अगर काम करने लगे तो इसमें हमको एक बखूबी एक चीज़ देखने को मिलेगी कि इसमें ज़रूर इसमें कुछ अच्छी चीज़ें भी निकल कर आएंगी। स्टील के दाम बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन सरकार अभी तक इसमें कोई भी रेगुलेटरी कुछ भी लेकर नहीं आई है। एक स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं किया गया है कि प्राइजेस का जो हाइक है, प्राइजेस के जो हाइक हैं वो एक मानक तय नहीं किया गया है कि वो कौन रेगुलेट करेगा। इससे क्या हो रहा है कि जो चार कंपनीज़ का जिन्होंने आपने जिक्र किया था, जिन चार कंपनीज़ का, उन चार कंपनीज़ ने आपस में साठगांठ की, आपस में मोनोपोली क्रिएट की और वो आपस में ही दाम तय कर रही हैं।
जी जी
फिफ्थ पर्सन कोई भी इंटरफेयर नहीं कर रहा है, कोई भी थर्ड पार्टी इंटरफेयर नहीं कर रही है, जिसकी वजह से इसका असर हर किसी को देखने को मिल रहा है। वहीं छोटे उद्योगपति की बात करें तो उसकी आवाज़ वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाती है, क्योंकि वो जो चार कंपनीज है वो बहुत बड़े बिग लोग हैं, बहुत बड़े लोग हैं, वहाँ तक उनको बात पहुँचाना, उनको हिलाना, ये इन लोगों के बस की बात नहीं है।
जी।
लेकिन सरकार अगर चाहे तो इसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकती है, सरकार अगर चाहे तो उनकी ज़िंदगियों में बदलाव ला सकती है। आपको बता दूं, पिछले छः महीने में जिस तरह से 45% टू 55% का प्राइस हाइक हो जाता है कोरोना के चलते, वैसे ही इकोनॉमिक में एक बहुत बड़ा झटका लगा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद जिस तरीके से प्राइजेस हाइक हो जाना और कोई भी रेगुलेटरी कुछ भी नहीं करना, कोई भी मानक तय नहीं करना, कोई भी स्टैंडर्ड तय नहीं करना, ये दिखाता है कि सरकार कितना ज़्यादा इन चीज़ों को लेकर गंभीर है। लेकिन अगर मैं गंभीरता की ही बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं एक और चीज़ जोड़ना चाहूँगा कि जो रॉ मटेरियल है, स्टील के लिए जो रॉ मटेरियल देते हैं, उसकी भी सप्लाई बहुत कम है।
जी। हम्म।
सप्लाई कम है, लेकिन अगर एक्सपर्ट्स की माने, एक्सपर्ट्स की राय माने तो डिमांड बढ़ गई है।
जी।
डिमांड जो है वो बढ़ती जा रही है। कोरोना वायरस के टाइम के बाद से, पेंडेमिक के बाद से डिमांड बढ़ी है, लेकिन सप्लाई का उतना ही शॉर्टेज देखा जा रहा है। हाँ, एक्सपोर्ट में कोई कमी नहीं है, एक्सपोर्ट उतना ही बराबर हो रहा है, लेकिन भारत में डोमेस्टिक की अगर बात करूँ तो डोमेस्टिक में सप्लाई कम हो रही है।
जी बिल्कुल।
बिल्कुल बात।
इंपोर्ट अगर एक्सपोर्ट की जैसे आपने बात की तो हम इंपोर्ट की भी बात कर लेते हैं कि हम पहले जो है वो तमाम देशों से इंपोर्ट करते थे और आज की डेट में जो ज़्यादा से ज़्यादा हम इंपोर्ट करते थे वो चाइना से करते थे। अब चाइना से इंपोर्ट बंद हो गया है तो तमाम जो बाकी देश हैं वहाँ पर जहाँ से इंपोर्ट करते थे वहाँ पर इस वक्त ठंड का ज़्यादा प्रकोप है, तो ऐसे में वहाँ से जो है इम्पोर्ट है वो भी कम हो गया है। तो ऐसे में ये नेचुरल सी बात है कि प्राइस हाइक ज़रूर होंगी, लेकिन फिर भी जो ये मोनोपॉली वाली जो बात है ये अपने आप में अहम भूमिका निभाती है। और ऐसे में अगर हम बात मेक इन इंडिया की करते हैं तो सरकार की तरफ से बेशक तमाम योजनाएं चली जा चलाई जा रही हों, मेक इन इंडिया की बात कही जाती है, लेकिन बहुत अहम हो जाता है कि वो जो छोटे उद्योगपति उठने की कोशिश करते हैं, जो छोटे लोग कोशिश करते हैं कि वो अपना बिजनेस सेटअप करें और तमाम चीज़ों को जो है वो लेकर बढ़ें और मेक इन इंडिया में भी वो कामयाब हो, इस योजना में भी कामयाब हो, तो ऐसे में ये सारी चीज़ें मिलकर उनको दबा देती हैं। और ये जिस तरीके से दबते हैं इन सब चीज़ों को लेकर, फिर उसके बाद ही एक हौसला टूटता है और आप एक कोई भी नया आदमी अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है तो वो अपने आप ही उस चीज़ को, उस आइडिया को अपने माइंड से तुरंत निकाल देता है।
आपने एक बहुत अच्छा कीवर्ड इस्तेमाल किया, इंपोर्ट। आप अगर इंपोर्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर आप सीधे-सीधे स्क्रैप के इंपोर्ट की बात कर रहे हैं।
जी।
स्क्रैप के इंपोर्ट पे जो सबसे बड़ा जो प्लेयर रहा है अभी तक भारत के लिए वो रहा था चाइना, लेकिन चाइना से इंपोर्ट हम लोगों ने बंद कर दिया है बीते साल।
जी। जी।
इसके बाद आ जाता है यूरोप। यूरोप में इस बार बर्फबारी बहुत ज़्यादा हो रही है, जिसके चलते सीधा असर पड़ा है इंपोर्ट पर। उसके बाद जो डोमेस्टिक स्क्रैप जो है उसकी सप्लाई जो है वो लिमिटेड है।
एक लिमिट है कि यहाँ तक ही इसकी सप्लाई हो सकती है, जिससे इस पर असर पड़ रहा है।
जी।
अब इंपोर्ट जब इतना ज़्यादा प्रभावित है तो सीधी सीधी बात है कि इससे इंडस्ट्री पर भी बहुत बड़ा असर देखने को मिलेगा। और सबसे ज़्यादा जो इससे इफेक्टेड लोग हैं वो हैं छोटे उद्योगपति।
जी।
छोटे उद्योगपति सीधे सीधे इससे असर हो रहा है उन पर और वो सबसे ज़्यादा परेशान हैं। छोटे उद्योगपतियों की अभी अभी फ़िलहाल की बात करूँ खबरों की, तो उन लोगों ने एक संगठन, जो बहुत सारे संगठन जो एक बैनर तले आ चुके हैं और वो लोग कह रहे हैं कि वो जल्द ही आने वाले हफ्तों में वो जल्द ही एक आंदोलन की शक्ल लेने वाले हैं और जिसके बाद वो सरकार से सीधी मांग करेंगे कि वो इसमें इंटरफेयर करे और प्राइजेस का जो एक स्टैंडर्ड है वो मेंटेन करे।
बिल्कुल, जिस तरीके से ये पूरी पूरा मुद्दा उठ रहा है स्टील इंडस्ट्री को लेकर, जिस तरीके से प्राइसेस हाइक हो रहे हैं और तमाम चीज़ें जो सामने अब आ रही हैं, तो ऐसे में साफ साफ है किसानों की तरह उनका भी सामने आना जाहिर सी बात है कि सड़कों पर आएंगे, अपनी डिमांड्स रखेंगे और उस वक्त सरकार को एक नई परेशानी झेलने को मिलेगी। तो ऐसे में बेहतर है कि अभी संज्ञान लिया जाए, चीज़ों को देखा जाए, परखा जाए और उसके बाद उसके ऊपर डिसीजंस लिए जाएं, तभी सही होगा। क्योंकि पहले से ही किसान सड़कों पर हैं, अगर ऐसे इंडस्ट्रियलिस्ट या फिर छोटे उद्योगपति अगर सड़कों पर आते हैं तो परेशानी दुगनी हो जाएगी और ये संभालना ज़्यादा मुश्किल होगा।
इसके साथ ही एक और जो बहुत अहम बात है जो हमारे दर्शकों को भी जाननी चाहिए भारती, वो ये है कि ऐसे वक्त में पैंडेमिक के बाद जो इकोनॉमी में जो इतना बड़ा स्लो डाउन देखने को मिला था, उसके बाद जब गवर्नमेंट्स इसमें इन्वेस्ट कर रही हैं कि इकोनॉमी को कैसे एक्सेलरेट किया जा सके, उसमें जब गवर्नमेंट खुद इन्वेस्ट कर रही हैं ऐसे टाइम पर और इस तरह से प्राइस हाइक होना, इस तरह से छोटे उद्योगपति का परेशान होना, ये कहीं ना कहीं बहुत एडवर्स इंपैक्ट हमारी इंडस्ट्री पर डालेगा, जिससे हमारी स्टील इंडस्ट्री को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा संकट में डाल देता है। जी भारती।
बिल्कुल संकट में डाल देगा और यही यही वजह है जो हम अभी थोड़ी देर पहले भी बात कर रहे थे कि हमारी जो उम्मीदें हैं, हम जो सोच रहे हैं कि 2030 तक हम सेकंड नंबर पर आ जाएंगे, सेकंड लार्जेस्ट हम कहलाएंगे, तो वो अपने आप में ख़त्म हो जाती है, वो बात ही ख़त्म हो जाती है। क्योंकि ये जो तमाम चीज़ें हैं जो अब निकल कर आ रही हैं, जिस तरीके से प्राइस हाइक हो रहे हैं और ये पहली बार है जब इतना ज़्यादा प्राइस हाइक हुआ है, तो ऐसे में अगर ऐसी चीज़ें अब देखने को मिलेंगी और साथ ही अगर सड़कों पर अगर गलती से भी अगर सड़कों पर उद्योगपति उतरते हैं तो ये और ज़्यादा परेशानी वाली बात हो जाएगी और हो सकता है कि वो दिन भी दूर ना हो कि हिंदुस्तान तीसरे नंबर से चौथे नंबर पर लुढ़क जाए। तो ये बहुत ज़्यादा अहम बात है और बहुत ही गहन चिंतन वाली बात है।
तो स्टील इंडस्ट्री को लेकर ये तमाम जानकारियों के साथ मैं था कावेंद्र चौहान और इसमें मेरी मदद की थी मेरी सहयोगी भारती सिंह ने।
अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।